हमारे साथ खास मेहमान हैं, जो खेल से जुड़ी हुई हैं, और युगा खेल विभाग की वो निदेशक हैं, और खुद भी एक मलब एक अच्छी एथलीट रही हैं, और नकसल प्रभावी ती इलाकों को लेकर क्या योजना चल रही हैं, और किस तरह से प्रतियोगीताएं हो कितने बच्चे आएंगे, सरउजनी माहम से बात करेंगे, माहम सबसे पहले समचार प्लस में आपका स्वागत है, तेंक यू, माहम, पांच जीलो में जो कारीक्रम हैं, खेल को लेकर, क्या है ये और वहां के बच्चों के लिए कितना खास आउसर है, ये प्रेटन कला संस्क खेल को दिवा कारे भी भाग जार्वन सरकार दौरा उग्रवात प्रभावित पांच जीलों में, पच्मी सिम्भू, सराइकेला, खोटी, सिम्डेगा और गुम्ला में, प्रखंड और जीलास तर्ये सहाई खेल कुत प्रत्योगिता का आयोजन किया जा चुका है, और कल 16, 17 और अठारा ये तीन दिन राजस तर्ये सहाई खेल कुत प्रत्योगिता का आयोजन किया जाएगा, और इसमें लगभख 520 खिलाडी भाग लेंगे, जो कि फुटबॉल, हौकी, बॉलीबॉल, एथलेटिक्स से भाग ले रहे हैं, और एथलेटिक्स में जो है, चार खेल में हैं, एक सो मीटर, दो सो और चार सो और लॉंग जब में भाग ले रहे हैं, तो इन खिलाडियों का आयोजन हम राची में, विर्सा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम में, बरियातू, टर्फ मैदान में, मंदिर मैदान में भी हम लोग फुटबॉल के लिए यूज करते हैं और एक पार्क मैदान है, वहाँ पर बोली-बोल का हम लोग आयोजन करेंगे इन जो घोर नकसल प्रभावित हिलाकों से जो बच्चे आएंगे, फाइनली जो अच्छे बच्चे स्लिक्ट होंगे, उनका आगे का भोईशे क्या हो? इसमें जो भी अच्छा अगर सेलेक्ट किये जाते हैं, तो वैसे खिलाडियों को हमारे खेल विभाग के अंतरगत, संचालित, अवासय प्रशिक्षन केंद्र या सेंटर फॉर एक्सिलेंस के लिए भी हम लोग इनको चायन कर सकते हैं, तो एक सुईधा तो इनको ये मिल सक दूसरा चीज है कि ये खिलाडी अभी जरूर खेले हैं, तो इनके लिए भी हम लोग आगे भी खेल से जुड़े रहें, उसके लिए भी हम लोग प्लान करने की कोशिस कर रहे हैं, तो और भोईशिया में भी जैसे इस साल पांची जिला में हो रहा है, और ये तो बहुत ही अच्छा है ये इस तरह का आयोजन युवाओं को एक खेल के माध्यम से मुख्यधारा में जोड़ना, इनको इंस्पार करना, ये बहुत ही अच्छा है, ये मकसद से कराया जा रहे है, युवाओं के लिए, इस्पेसली युवाओं को प्रोथसाहित करने के लिए ही किया ज लेकिन युवाओं में आर्थिक रूप से वो लोग ये नहीं हो पाते हैं, या फिर उनको ये एडिया नहीं रहता है कि उस गाउं से वो किस रास्ते पे जाएं, कहां जाएं, और वईसी स्थिति में, अगर उनको किसी भी स्थिति में, वो कहीं उनको इस तरह का अच्छे अगर हम खेल के माध्यम से उनको इंस्पार करते हैं और उनको आगे का केरियर के लिए भी हम लोग प्रोटसाहित करते हैं तो अच्छा है यह लोग के लिए फायदे ही होंगे यह अब आप डॉक्टर सरोजनी लखड़ा के नाम से जाने जाएंगे यह डॉक्टर की जो मानद उपादी है कहां से मिली है और यह जारखंड के लिए प्राउड के बात यह ब्रिटिस युनिवर्सिटी ऑफ कुईन मेरी ने मुझे यह यह ओनर बोलेंगे यह ओनर किया गया है यह डॉक्टर की उपादी और ऐसे मैं यह जर्मानी स्पोर्ट्स युनिवर्सिटी को लोग जर्मनी से यह ओलंपिक एजुकेशन में 2016 से अठारा तक पार्ट टाइम की जिसमें की जो जो जोब वाले ही जोब करने वाले या जो इंगेज हैं कहीं ना कहीं वैसा लोग उसमें पार्ट लेते हैं तो उसमें अलरडी मैं पार्ट ली हूँ उससे पहले भी जाएं तो दो ही काम किया है तो इसलिए मैं अभी जब मुझे ये मोका मिला इस पद पर काम करने के लिए तो मैं बेटर मदलब और भी सेवा दे सकूं ति ये मेरा काम करने का है खिलाडियों के लिए मैं इस पाद में हूँ इसलिए काम करे ऐसा नहीं है मैं कहीं भी रखती हूँ तो वोग पंदो, ऑनों वोग आया था, उनलों ने मुझे जानकारी दिए, उनलों ने मुझे बताया, तो मैंने काया इसमें तो मैं भी फुल्फिल करती हूं, तो उनलों ने लिया उसको और वोग ने इसको भेजा, तो भेजा तो मतलब मेरा बहुत ही स्ट्रॉंग मेरा जो अचीवमेंट, प्रोफाइल, वर्क ये सब काफी था तो बहुत जल्दी उन्हों ने अकसेप्ट कर लिया और उन्हों ने मुझे ये भेजा भी अभी तो मेल से सर्टिफिकेट भेजा गिया है, फिजिकली भेजा जा हैं सन्मय चाहिए, फेनानशियल ये इन्वाल्व हो जाता है तो मैं और काम भी बाधित हो सकता है अगर मैं बाहर जाती हूँ, और सिर्फ मेरे अउनर को लेने के लिए बाहर जाती हूं, उन्होंने तो दे ही दिया, मैंने एकसेप्ट कर भी लिया, लेकिन सिर्फ लेने के तो मैं सिचुएशन को देखूंगी कि उस प्रोग्राम में मैं भाग ले पाऊं या नहीं ले पाऊं चुकि पहले तो मुझे अपने खेल के लिए जो काम कर रहे हूं, खिलाडियों के लिए काम कर रहे हूं, वो बाधा ना हो और अभी ज्यादा काम तो है ही. तो ये दिखे, अब डॉक्टर सरोजिनी लकडा के नाम से जानी जाएंगी, क्योंकि स्पोर्ट के छेतर में जो इनका एचिव्मिन्ट रहा है, जो रेकॉर्ड रहा है, और जो वर्किंग कैपसिटी रही है, तमाम चीजें कहीं न कहीं स्पोर्ट से जूड़ी रही हैं, और राज्य के लगभग पांच वैसे उक्रवात प्रभावित जीलों के बच्चों को लेकर, जो खेलकूद कभी जो आयोजन कल से होना है, तो वो भी उन बच्चों के लिए भी एक बहुत खास औसर है, समाचार प्लस के लिए कैमरामेन अर्विंद के साथ अंजनी कुमार राज़की